हाई हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई न्यू वीडियो तो फ्रेंड्स रिसेंटली ही एक बहुती बड़ी न्यूज वादल हो रही है और ऐसा कहा जा रहा है कि जनकुक इंडिया के सेलिबिटी और डांसर जिन्हें आपने काफी सारे टीवी सोज में देखा होगा और जिनका नुरा फते ही हैं से जल्ड ही मिलने वाले हैं यह न्यूज सुनने के बाद आप सब यह सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है और आप भी यह जानना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को पूरा लाश्क तक देखिए गा और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा बीटेस के आगे लिटेस्ट न्यूज को जानने के लिए साथी साथ मुझे इस्टाइब फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा जिसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्सिन में दे परफॉर्म करेंगे और अपने इस प्रोजेक्ट के लिए जल्द ही जंकुक कोरिया से कथर जाने वाले हैं और ऐसे ही फीफा वर्लकप के उपनिंग सर्मनी में इंडिया को रिप्रेसेंट करने के लिए इंडिया से नौरा फत्वाद ही बीजाने वाले हैं और इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगी और इनी सब चीजों को लेकर ऐसा लग रहा है कि नौरा फतेही जंकुक से मिल सकती है और इसे लिए काफी सारी आर्मीच का ये कहना है कि जब दोनों यानिके नौरा फतेही और जंकुक एक ही जगह पर परफॉर्मस करेंगे तो काफी सारे ऐसे मुव्मेंट होंगे कि वो दोनों एक दूसरे से मिल सकते हैं और एक दूसरे से काफी सारी बाते कर सकते हैं साथे साथ काफी सारी आर्मीच का ये भी कहना है कि इस ओपनिंग सर्मानी को लेकर पार्टी भी हो सकती है और जहांपर सेलिबिटीज के एक साथ काफी फोटो भी क्लिक किये जा सकते हैं और इसलिए हो सकता है कि नोरा फतेही भी जंगोग के साथ फोटो ले क्योंकि इसके पहले भी जब ये एनॉंस्मेंट हुई थी कि नोरा फतेही इंडिया को रिप्रेजेंट करने के लिए फिफा वर्लकप के ओपनिंग सेरिमानी में जाएंगी तो उन्होंने अपने एकसाइटमेंट को इंस्टागाम के थूँ अपने फ्रेंस के साथ शेयर भी किया था और इसलिए सोचल मीडिया पर काफी सारी आर्मी ची कह रही है कि नोरा फतेही और जंगुप मिलने वाले हैं लेकिन आपको क्लियरली बता दो कि अभी तक कोई भी ऐसी कंफरमेशन नहीं आई है कि नोरा फतेही और जंगुप एक दूसरे से मिलेंगे ही ऐसा भी हो सकता है क कि वो दोनों ना मिले तो फ्रेंट्स आप सब भी वेट करिए जब तक यह सेरमनी होना जाए जो कि 20 नौंबर को होने वाली है और जब तक यह नहीं होगी तब तक फ्रेंट्स के एकसाइटमेंट वनी रहेगी और इस तरह काफी सारी निज और रियूमर्स वारल होते रहें कि प्रेंटर को दूंगर कि प्रेंटस के हैंट्